सो हेलो दोस्तों आईएफआई किचन में फिर से एक बार स्वागत है। तो आज जो रेसिपी है वो भी जो वेजिटेबल है वो कॉमन है, बट उसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके मैं आपको दिखा रहा हूँ कि एकदम प्रॉपर तरीके से एक जो भिंडी का फ्राई है, भिंडी जो फ्राई करते एकदम मराठी स्टाइल में, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। इंग्रेडिएंट्स मैं साथ ही साथ दिखाते जाता हूँ और बनाते जाता हूँ ताकि टाइम वेस्ट ना होए। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो अभी इसमें दे दिया है तेल, मतलब नॉर्मल जो वेजिटेबल ऑयल है वो दे दिया हूँ। अभी इसको थोड़ा सा गर्म करते, फिर इसके अंदर बघारेंगे थोड़ा सा जो स्पाइसेस देके, तो इसको थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं ऑयल को। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा साबुत जीरा ले रहा हूँ ताकि थोड़ा सा फ्लेवर लगे इसमें, और इसमें साथ ही साथ थोड़ा सा मैं इसमें हींग दे रहा हूँ ताकि भाजी का जो स्मेल है वो एकदम उठ के आए और अच्छा भी खाने में लगे। तो अभी इसको थोड़ा सा मैं इसको फ्राई कर लेता हूँ ताकि अच्छे से थोड़ा सा ये फ्राई हो जाए गरम तेल में। फिर इसके अंदर देंगे लहसुन और मिर्ची ताकि थोड़ा सा टेस्ट और उठ के आए। तो देखिए इसमें लहसुन और मिर्ची दे दिया हूँ। अभी इसको जो है अच्छे से फ्राई करते हैं। लहसुन और मिर्ची को अच्छे से फ्राई करेंगे, मतलब थोड़ा सा लाल हो जाए ताकि अच्छे से जो मसाले का जो टेस्ट है वो अच्छे से आ जाए। और इसमें मसाले में अगर आप तेल में अगर अच्छे से मसाला फ्राई करते हैं, कौन सा भी मसाला होता है वो, तो उसमें कैसा होता है कि जो तेल के अंदर उसका एक अलग फ्लेवर आता है। ताकि आप लहसुन फ्राई करो, कांदा फ्राई करो या गरम मसाला फ्राई करो, तो उसमें कैसा होता है तेल में अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो अभी इसको मैं लहसुन और मिर्ची को अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लूँगा इसमें, ताकि जो फ्लेवर है वो तेल में मिक्स हो जाए। लहसुन और मिर्ची अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो देखिए अच्छे से थोड़ा सा लाल हो चुका है। तो अभी इस टाइम इसमें कांदा ऐड करेंगे और कांदे को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे अच्छे से, जब तक लाल नहीं हो जाता है तब तक। तो कैसा है सब मसाला ऑलमोस्ट थोड़ा सा रेडिश हो जाए। मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि जो मसाला है वो अच्छे से मिक्स भी हो जाए और अच्छे से टेस्ट भी लगे। अभी इसमें जो ऑनियन मैं दिया हूँ, मतलब जो कांदा इसमें दिया हूँ, वो कांदे को भी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक इसमें थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे इसको। कांदा अच्छे से फ्राई होने के बाद तो इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो मसाले के लिए सबसे अच्छा पहले तो जो कांदा अच्छे से थोड़ा सा मैं फ्राई किया था उसको अच्छे से थोड़ा मिक्स करके इसको साइड करेंगे, मतलब इसको धीरे धीरे ऊपर कर देंगे ताकि जो तेल बीच में रहे वो तेल में जो पाउडर masala है वो पाउडर masala अच्छे से फ्राई करें। तो देखिए थोड़ा सा मैं सब masala ऊपर ही रख रहा हूँ ताकि जो पाउडर masala है वो तेल में अच्छे से फ्राई हो जाए। मैं masala साइड में या बाहर करके नहीं रखता हूँ, मैं ऐसे ही रखता हूँ ताकि masala भी साइड से थोड़ा सा गर्म रहे और जो masala जो फ्राई करेंगे, जो पाउडर masala जो फ्राई करेंगे, तो ये मेरा थोड़ा अलग टेक्निक है, मतलब नॉर्मली है, ज़्यादा कुछ इतना ये नहीं है। तो देखिए अभी इसमें हल्दी दे दिया हूँ ताकि अच्छे से थोड़ा सा कलर आ जाए। इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर दे दिया हूँ ताकि थोड़ा फ्लेवर लगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर दिया हूँ ताकि थोड़ा सा फ्लेवर को और उठा के लाए और गरम masala दिया ताकि थोड़ा सा भाजी में गर्माहट लाए। तो देखिए सब masala दे ही दिया हूँ। अभी इसको जो है इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक मैं अभी नहीं दे रहा हूँ, नमक मैं बाद में दूंगा। इसके लिए पहले जो masala है वो masala थोड़ा सा गर्मा गर्म तेल में इसको फ्राई कर लेते हैं। फिर उसके बाद इसमें जो कांदा और जो अलग जो मिर्ची और लहसुन था वो साथ में मिक्स करेंगे। तो इसको थोड़ा सा हल्का मतलब पंद्रह से बीस सेकंड तक इसको ऐसे ही छोड़ देंगे गरम तेल में ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए। तो अभी इस टाइम मैं इसमें टमाटो दे रहा हूँ, तो टमाटो को अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद फिर सब ऑल ओवर जो masala है वो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो टमाटो को भी मैं थोड़ा सा ही फ्राई करूँगा, मतलब इतना जला के नहीं फ्राई करूँगा क्योंकि टमाटो का जो फ्लेवर है वो थोड़ा सा बॉयलिश फ्लेवर लगे, इसके लिए मैं टमाटो को थोड़ा सा ही masala में फ्राई करूँगा। तो देखिए अच्छे से थोड़ा सा मैं मिक्स कर लेता हूँ मसाले के साथ ताकि थोड़ा सा फ्राई हो जाए। और कांदा और लहसुन और मिर्ची ऊपर ही रखा हूँ ताकि वो थोड़ा सा गर्म रहे, ताकि अलग जब मिक्स करेंगे तो मिक्स करने के टाइम इतना खन ये नहीं हो जाता है। तो देखिए बात करते करते टाइम हो गया, तो अभी इसको अच्छे से सब मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए सब अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो तेल भी एकदम गर्मा गर्म है और फ्लेम को मैं मीडियम फ्लेम ही रखा हूँ ताकि masala ज़्यादा जल ना जाए और अच्छे से भूनता रहे लो फ्लेम पे। तो इसके लिए मसाले को भी मैं अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर ले रहा हूँ और फ्लेम भी मैं मीडियम रखा हूँ ताकि masala जल ना जाए। तो अभी कैसा होता है कि अभी जो masala है वो अच्छे से थोड़ा सा मैं फ्राई कर लेता हूँ, फिर इसके अंदर नमक दे देंगे। नमक देंगे तो masala जो है थोड़ा सा जल्दी पकता है और जल्दी थोड़ा सा फ्राई होता है। तो अभी इस टाइम इसमें थोड़ा सा मैं नमक दे दूंगा ताकि जो है masala जो है एकदम अच्छे से फ्राई हो जाए और अच्छे से टेस्ट भी आ जाए। तो masala के अंदर नमक दे दिया हूँ। अभी इसको और थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं ताकि जो नमक है वो अच्छे से सबके साथ मिक्स हो जाए। सब कुछ मिक्स कर लिया है मैं, सब कुछ मतलब सब ऑल ओवर मिक्स करने के बाद अभी इसके अंदर bhindi दे दे रहा हूँ। bhindi मैं चॉपिंग किया हूँ एकदम मीडियम साइज़ में और एकदम थोड़ा स्लाइस में। अभी इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मसाले के साथ ताकि पूरा masala bhindi के साथ मिक्स हो जाए और इसको फुल फ्लेम पे इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो अभी फ्लेम को मैं फुल ही रखा हूँ और bhindi को अच्छे से फ्राई कर लेता हूँ, क्योंकि फ्लेम फुल रखा हूँ क्योंकि जो bhindi का जो पानी है, bhindi का जो उसका जो मॉइस्चर जैसा चिपचिपाहट है वो निकल जाएगा, इसके लिए मैं फ्लेम को फुल ही रखा हूँ।
फुल फ्लेम पे भिंडी फ्राई करने का अच्छा होता है क्योंकि उसका जो चिपचिपाहट है वो जल्दी निकल जाता है और भिंडी भी अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो अभी इसको फुल फ्लेम में मैं दो से तीन मिनट तक इसको और अच्छे से फ्राई करूँगा। फुल फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक आप अच्छे से फ्राई करेंगे तो, तो भिंडी का जो टेक्सचर है ऐसा हो जाएगा, मतलब एकदम सूखा सूखा हो जाएगा, उसका जो चिपचिपाहट है वो निकल जाता है। तो ऑलमोस्ट भिंडी का जो भाजी है ऑलमोस्ट रेडी है। तो अभी इसको सर्व करते हैं। तो ये जो भाजी है आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, मतलब चावल रोटी या दाल भजी के साथ या दाल रोटी के साथ, किसके साथ भी खा सकते हो। और एकदम थोड़ा टेस्टी भी होता है, थोड़ा सा मज़ेदार भी होता है और अच्छा भी लगता है। तो ऑल ओवर जो भाजी है, मतलब पूरा जो भाजी है वो रेडी हो चुका है। तो अभी इसको सर्व करते हैं। तो दोस्तों recipe कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना, क्योंकि ये जो recipe है बहुत सारे घरों में बनते रहते हैं और रेगुलर बेस में बनता है। तो मैं सोचा आज थोड़ा आप लोग के साथ भी शेयर किया जाए और इसको मॉडिफाई करके कैसे इसको और अच्छे से बना सकते हैं। तो मैं इसको टेस्ट करके बताता हूँ कितना क्या कमी है, क्या ज़्यादा और कैसा बना है। तो दोस्तों recipe बहुत अच्छा बना है। थोड़ा रोटी के साथ और अच्छा लगता था तो मैं चावल के साथ खा रहा हूँ तो उतना मज़ा नहीं आ रहा है, बट रोटी के साथ बहुत मज़ा आता है क्योंकि फुल स्पाइसी है, फुल मसालेदार है और फुल जो गार्लिक का जो स्मेल आ रहा है एकदम भर के आ रहा है। तो ऑल ओवर अच्छा बना है। तो अगर ये recipe आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए, क्योंकि रेगुलर मैं कुछ ना कुछ अपडेट्स, कुछ ना कुछ टिप्स या कुछ ना कुछ सिंपल recipe लेके आता हूँ, बट रेगुलर अपलोड करता हूँ। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ कोई नया recipe के साथ, कोई नया वीडियो के साथ, कोई नया यूनिक टिप्स के साथ। तो आज के लिए इतना ही, thank you.